हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-11th Chemistry में बच्चों Chapter-3 चल रहा है और हम क्रम क्रम से आपको वीडियोज लेक्चर प्रोवाइड करते हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आज हम बात करने वाले हैं बच्चों मैण्डलीफ की आवर्त सारणी और साथ में इनकी आवर्तिता, मतलब आवर्त और वर्ग में किस प्रकार से इन्होंने तत्वों को व्यवस्थित किया, इस पर हम चर्चा करेंगे। मैण्डलीफ की आवर्त सारणी को हम दो पार्ट में कवर कराएंगे बच्चों। पहले में आपका पूरा नियम रहेगा, आवर्त और वर्ग के बारे में समझाएंगे, फिर इनकी क्या-क्या कमियां थी, है ना, इनका क्या-क्या उपयोग था, इसको हम लेक्चर नंबर सेकेंड में कराएंगे, क्योंकि एक लंबा लेक्चर हो जाएगा तो बोरिंग क्लास ना लगे, इसलिए हम छोटे-छोटे लेक्चर के माध्यम से आपको पूरे टॉपिक कवर कराते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले आप लोगों ने इसके पहले पढ़ा, क्या पढ़ा? आ, डोबेराइनर का त्रिक नियम। डोबेराइनर के त्रिक नियम में आपने क्या देखा बच्चों कि उन्होंने तीन तीन तत्वों को व्यवस्थित किया था, यानी तीन तीन तत्वों को एक साथ रखा था। उसके पहले भी लेवोजियर साहब ने, अ, धातु और अधातुओं को अलग-अलग करके व्यवस्थित करके बताया था, लेकिन उनका नियम उतना ज्यादा, है ना, दि-, बहुत ज्यादा दिनों तक चला नहीं, क्योंकि धातु और अधातु को अलग किया तो अध्ययन करने में थोड़ा सा सही नहीं था। ये उनका सामान्य है, उनको इस श्रेणी में नहीं रखा जाता है। मुख्य रूप से डोबेराइनर ने अपना त्रिक नियम दिया 1817 में, हद तक कुछ ठीक था। उन्होंने बताया था कि तीन तीन तत्वों को एक साथ रखें, समान गुण वाले तत्वों को एक साथ रखें तो बीच वाले तत्वों का जो परमाणु भार होता है अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का औसत होता है। ये डोबेराइनर साहब ने बताया था। भाई ये इतिहास है ना कि सन 1817 में डोबेराइनर ने अपना नियम दिया, फिर चला गया 1800 सीधे पैंसठ में न्यूलैंड का अष्टक नियम आया। उन्होंने भी भाई साहब तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया और परमाणु भार के बढ़ते क्रम व्यवस्थित करके बताया कि हर आठवां तत्व पहले तत्व से समानता रखता है। इसके बाद अठारह सौ उनहत्तर में, 1865 में न्यूलैंड का अष्टक नियम आया। अठारह सौ उनहत्तर में लोथर मेयर ने भी बताया था कि भाई साहब प्रबल धातु तत्वों को शीर्ष पर रखा, कम विद्युत धनी तत्वों को उतार पर रखा, हैलोजन जैसे तत्वों को चढ़ाव पर रखा। ऐसे बहुत सारे तत्वों को एक ग्राफ के माध्यम से लोथर मेयर ने अपनी व्यवस्था की, लेकिन उनका भी नियम हद तक सही नहीं था। इसके फलस्वरूप बच्चों मैण्डलीफ की आवर्त सारणी आई सन अठारह सौ उनहत्तर में ही। जैसे देखिए, जैसे कोई नया नियम आता है तो पुराना नियम क्या होता है, फेल होता है, ये चीज क्लियर है। ऐसे ही जैसे आपका पहले डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत आया, तो भाई इसके बाद न्यूलैंड का अष्टक नियम आया, तो न्यूलैंड के अष्टक नियम ने डोबेराइनर त्रिक सिद्धांत को फेल कर दिया। इसके बाद न्यूलैंड के अष्टक के बाद लोथर मेयर ने आया, तो भैया न्यूलैंड का अष्टक नियम हद तक फेल हुआ। हालांकि कुछ चीजें समानताएं मिलती जाती है, जैसे घर का एक सीढ़ी यदि बन जाए तो दूसरा सीढ़ी बनाने में कोई व्यक्ति आएगा, आसान होगा, बना देगा, ऐसे तीसरी सीढ़ी बना देगा। तो भाई तत्वों के गुणों को अध्ययन किया गया, व्यवस्थित किया गया, तो कहीं ना कहीं उससे एक नई सीख मिलती है। जैसे मान लीजिए लोथर मेयर के बाद मैण्डलीफ साहब आए, मैण्डलीफ ने बहुत मतलब बहुत सारे तत्वों को सुव्यवस्थित किया, लेकिन कुछ अपवाद के कारण उन्हीं के आवर्त सारणी से हमें पता चला कि हम और भी तत्वों को खोज सकते हैं। इसके बीच में कुछ ऐसे तत्व विलुप्त हैं जिनकी खोज अभी नहीं हुई है। तो भाई ये मैण्डलीफ साहब के आवर्त सारणी से बहुत सारे तत्वों की फिर नई खोज हुई। जैसे अठारह सौ उनहत्तर की बात करते हैं, उस समय 118 तत्व नहीं थे, उस समय बहुत सारे तत्वों की अनुपस्थिति थी, उस समय खोज नहीं हुई थी, लेकिन बाद में धीरे धीरे करके बहुत सारे तत्वों की खोज हो गई, क्योंकि वहां से मैण्डलीफ की आवर्त सारणी से पता चला कि हाँ भाई यहाँ पे यदि एक तत्व की कमी है तो मतलब यहाँ पे कोई ना कोई तत्व होगा। आगे हम बात करेंगे, बिल्कुल निश्चिंत रहें। तो मैण्डलीफ की आवर्त सारणी यदि बोला जाए तो इन्होंने परमाणु भार के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया। उन्होंने बताया था बच्चों कि किसी भी आ, आपका जो तत्व होता है बच्चों, उसका भौतिक और रासायनिक गुण उसके परमाणु भार के आवर्ती फलन होता है। सन अठारह सौ उनहत्तर में रूसी वैज्ञानिक मैण्डलीफ ने तत्वों को उनसे उनके संबंधित यौगिकों का अध्ययन किया और एक नियम का प्रतिपादन किया, जिसके अनुसार उन्होंने बताया कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण तत्वों के परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं। परमाणु भार के आवर्ती फलन का मतलब यह हुआ कि परमाणु भार के आधार पर उनको व्यवस्थित किया जा सकता है। सन अठारह सौ उनहत्तर की बात है, मैण्डलीफ ने अपने आवर्त सारणी में बताया था बच्चों कि किसी भी तत्वों का भौतिक या रासायनिक गुण, मतलब किसी तत्व का यदि हम भौतिक या रासायनिक गुणों का अध्ययन करेंगे तो परमाणु भार के आधार पर व्यवस्थित होगा, परमाणु भार के आवर्ती फलन होगा, परमाणु भार पर आधारित होगा। इसलिए उन्होंने तत्वों को परमाणु भार के आधार पर व्यवस्थित किया। पूरा का पूरा जो उनका periodic table है, यानी मैण्डलीफ की आवर्त सारणी बच्चों, वो परमाणु भार के आधार पर व्यवस्थित किया। उन्होंने आवर्त और वर्ग में, मतलब आवर्त जिसे हम क्षैतिज खाना बोलते हैं बच्चों, और वर्ग मतलब ऊर्ध्वाधर खाने, तो मतलब जितने भी उनके एलिमेंट्स हैं उनको आवर्त और वर्ग में व्यवस्थित किया। चलिए उनके हम आवर्त सारणी में चलते हैं बच्चों, वहां पे चीजें क्लियर करते हैं कि किस तरीके से उन्होंने व्यवस्थित किया। तो ये है बच्चों मैण्डलीफ की आवर्त सारणी, बुक से ही हमने ले लिया है क्योंकि भाई साहब पूरा हम इसमें आपको समझाने वाले हैं, थोड़ा सा इसमें आप पूरा डीप में समझेंगे, चीजें क्लियर हो पाएगी। जैसे यहां पर आप देख, आप देख पा रहे होंगे कि क्षैतिज खाना जो है बच्चों उसे आवर्त उन्होंने कहा। ये आपका पहला क्षैतिज, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, इस तरीके से क्षैतिज खाना। लेकिन यहां पर जो टोटल क्षैतिज खाने उसको सात भागों में बांटा। कैसे सात भागों में बांटा बच्चों? जैसे ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथे को दो भागों में, प्रथम श्रेणी द्वितीय श्रेणी, तो ये चौथा आवर्त है, इसी को इसी को दो भागों में बांट दिया था। ठीक है, जैसे आपका पांचवा, छठवां, सातवां, तो यहां पर जो आपका बच्चों आवर्त है चौथे, पांचवें, छठे को दो भागों में बांटा था, है ना। कहीं ना कहीं ए वाले भाग को अलग कर दिया था, बी वाले भाग को अलग कर दिया था। तो ये इसमें टोटल उन्होंने सबसे पहले सात आवर्त बनाए। सात आवर्त, आवर्त के अंदर फिर प्रथम श्रेणी द्वितीय श्रेणी बनाया, वो अलग मैटर है, लेकिन उन्होंने सबसे पहले सात आवर्त बनाए बच्चों, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये सात आवर्त बनाए उन्होंने। और वर्गों की संख्या की बात की जाए बच्चों तो उन्होंने एक से लेकर के आठ तक आठ वर्ग बनाए और शून्य के शून्य समूह के लिए अलग से स्थान दे दिया था। ये पहले खोज नहीं हुई थी शून्य समूह के तत्वों की। मैण्डलीफ की आवर्त सारणी में जब उन्होंने अठारह सौ उनहत्तर में दिया तब इन सारे तत्वों की खोज नहीं हुई थी, तो रिक्त स्थान दे दिया था। इसी रिक्त स्थान के कारण बच्चों ये जानकारी मिला कि हाँ भाई कुछ ऐसे तत्व हैं जिनको खोज करना है। जैसे बीच के ही कुछ ऐसे रिक्त स्थान बना दिए, जैसे यहां पर देखो रिक्त स्थान है, इससे पता चला कि हाँ भाई आठवें वर्ग में भी कुछ तत्वों को रिक्त रिक्त दे दिया गया, मतलब कुछ यहां पर अनुपस्थित है। इसका मतलब है कि भविष्य में कोई ना कोई नए तत्वों की खोज हो सकती है। इसी आधार पर गुणों का अध्ययन करके कि भाई परमाणु भार इस इसके अंतर में कोई तत्व अनुपस्थित है तो कोई ना कोई तत्व तो होगा, तो इस आधार पर धीरे धीरे करके सारे तत्वों की खोज हुई। तो भाई यदि हम आवर्त की बात करते हैं, मैण्डलीफ की आवर्त सारणी में आवर्त की बात करते हैं बच्चों, तो टोटल कितने आवर्त हैं? सात आवर्त हैं। देखिए सात आवर्त। और वर्ग की बात करें बच्चों तो वर्ग एक से आठ वर्ग है और एक से सात तक के वर्गों को दो भागों में बांटा है। देख लो जरा, जो पहला वर्ग है बच्चों इसमें भी ए और बी है, दूसरा वर्ग इसमें भी ए और बी है, तीसरा वर्ग इसमें भी ए और बी है, चौथा वर्ग है, पांचवा वर्ग, छठा वर्ग, सातवां वर्ग। जितने भी वर्ग हैं सभी में बच्चों दो दो उपसमूह है। कहने का मतलब ए और बी दो दो उपसमूहों में बांटा। तो ये हम आवर्त की बात करते हैं कि मैण्डलीफ की आवर्त सारणी में कितने आवर्त थे, तो बच्चों सात आवर्त थे। और यदि हम वर्ग की बात करते हैं तो टोटल समूह यानी वर्ग, देखो भाई साहब एक से आठ हो गया और यदि शून्य समूह को भी जोड़ दोगे तो टोटल नौ हो जाएगा। लेकिन मुख्य रूप से उन्होंने आठ वर्ग दिए, यानी मैण्डलीफ की आवर्त सारणी में आठ वर्ग है, है ना। एक से आठ तक के दो भाग है, यानी दो उप, उपवर्ग है। जितने भी एक से आठ तक वर्ग है इनमें दो उपवर्ग है, ए और बी में विभाजित किया। और बच्चों जो आठवां जो आपका वर्ग है इसमें तीन उपवर्ग है, तीन तीन तत्वों को एक साथ व्यवस्थित किया। देखो ना, तीन में तीन उपवर्ग है। मैंने कहा कि एक से जो सात है, एक से सात तक की बात कर रहा हूं, ठीक है, एक से सात तक दो दो उपवर्ग है बच्चों, लेकिन आठवें में हम देखते हैं कि तीन तीन एलिमेंट से मतलब आपका तीन उपवर्ग है और शून्य समूह को अलग से जोड़ा गया है ना, शून्य समूह को अलग से जोड़ा गया जिसे निष्क्रिय तत्वों को रखा गया। इस प्रकार शून्य समूह सहित उनकी जो टोटल संख्या थी बच्चों वो नौ थी, यानी टोटल वर्ग की संख्या हम बोले तो नौ है। इतना एग्जाम में भी लिखना है। यदि क्वेश्चन आ जाए कि मैण्डलीफ, मैण्डलीफ की आवर्त सारणी के आधार पर आवर्त और वर्ग को समझाइए, तो मैण्डलीफ की आवर्त सारणी पर वर्ग में आप लिखोगे, फिर हम और डिटेल में बताएंगे कि मैण्डलीफ की आवर्त सारणी में टोटल कितने आवर्त थे बच्चों, तो टोटल सात आवर्त थे, है ना। यदि वर्गों की संख्या की बात की जाए तो उन्होंने वर्गों की संख्या आठ रखी, पहले से सातवें तक दो उपवर्ग, पहले से सातवें तक दो उपवर्ग ए और बी में बांटा, और आठवें को तीन उपवर्गों में बांटा था और शून्य समूह को अलग से जोड़ा जिसमें बाद में निष्क्रिय तत्वों को रखा गया। अब यहां पे जब हम आवर्त सारणी की बात करते हैं जिसमें आवर्त में जो पहला आवर्त है बच्चों इसे बोला गया पहले आवर्त को अति लघु आवर्त, क्योंकि इसमें बहुत कम एलिमेंट्स है। देखो पहले में हाइड्रोजन और हीलियम है बच्चों, हाइड्रोजन हीलियम। तो पहले में जो है केवल और केवल एक ही एलिमेंट्स थे, पहले बहुत ही कम थे, इसलिए कहा गया इसे अति लघु आवर्त। अति लघु मतलब बहुत छोटा आवर्त, यानी बहुत कम एलिमेंट्स है। इसके बाद जो दूसरा और तीसरा है, इनमें लगभग समान तत्व एलिमेंट्स थे, तो इन्होंने कह दिया भैया कि ये लघु आवर्त है, आठ आठ तत्व। पहले आवर्त में दो ही तत्व थे, हाइड्रोजन और हीलियम, तो दो तत्वों के कारण इसे अति लघु आवर्त कहा। फिर जब दूसरे और तीसरे की बात करी, दूसरा और तीसरा है बच्चों, इसमें आठ आठ तत्व थे। कितने तत्व? आठ आठ। काउंट कर लो, एक दो तीन चार पांच छह सात, और ये आपका एक शून्य समूह का बच्चों, ये आपका आठ। तो इन आठ आठ तत्वों के कारण इसे बोला गया लघु आवर्त। तो पहले आवर्त को पहले नंबर में लिखेंगे कि पहले आवर्त में दो तत्व थे बच्चों, जिसे बोला गया अति लघु आवर्त। दूसरे और तीसरे में आठ आठ तत्व थे, जिन्हें लघु आवर्त कहा गया। इसके बाद चौथे और पांचवें की बात करते हैं बच्चों, तो चौथे और पांचवें में अठारह अठारह तत्व हैं। कितने? अठारह अठारह तत्व हैं, जिन्हें दीर्घ आवर्त कहा गया। ठीक है, पहला आपका अति लघु आवर्त, दूसरा तीसरा लघु आवर्त, चौथे और पांचवें की बात करते हैं इसमें अठारह अठारह तत्व हैं, इन्हें लघु आवर्त कहा गया। फिर जब छठवें की बात करते हैं बच्चों, छठवें में तो ये जो छठवां था इसमें बत्तीस तत्व हैं, किंतु बच्चों जो अठारह तत्व में बत्तीस तत्व में केवल हमें जैसे छठवां आवर्त है ना, इसमें जो आपका लेंथेनम के बाद के चौदह तत्व हैं इन्हें अलग से रखा गया है। तो जो आपका चौथा और पांचवा था बच्चों, ये आपका दीर्घ था, दीर्घ आवर्त, तो छठे को बोला गया अति दीर्घ। क्या बच्चों? अति दीर्घ। और सातवें में बहुत सारे तत्वों की अनुपस्थिति थी, यहां पूरा रिक्त स्थान देख सकते हो आप लोग, पूरा का पूरा खाली है, इसको हम बोलते हैं अपूर्ण दीर्घ आवर्त। लेकिन कब? ये पहले की बात थी, आधुनिक आवर्त सारणी में ये सब कहानी नहीं लगता बच्चों। आधुनिक आवर्त सारणी में सारा चीज बदल गया फिर, क्योंकि सब तत्वों की खोज हो चुकी है, अब आधुनिक आवर्त सारणी में ये चीज नहीं है। फिर से समझो, पहले आवर्त को उन्होंने क्या बोला? लघु आवर्त। क्या बोला बच्चों? लघु आवर्त। दूसरे और तीसरे को बोला, सॉरी, पहला जो आपका अति लघु, दूसरे तीसरे आवर्त को लघु, चौथे पांचवें को दीर्घ आवर्त, और आपका जो छठा है वो अति दीर्घ आवर्त, और सातवें को बोला बच्चों क्या? अपूर्ण दीर्घ आवर्त, जिसमें 28 तत्व थे और कुछ रिक्त स्थान थे। और आपके जो छठे आवर्त की बात की गई, जिसमें दीर्घ आवर्त जिसे कहते हैं, इसमें यहां पे बच्चों केवल और केवल अठारह तत्व दिखाई देते हैं। ठीक है, बाकी के चौदह तत्व कहां गए? तो बाकी के चौदह तत्वों को अलग से रखा गया, अलग से व्यवस्थित किया गया। तो ये कुछ कहानी हुआ बच्चों आवर्त और वर्ग के बारे में। तो अभी तक जो मैंने समझाया उसको यहां पे आपको लिखना है कि आवर्त में क्या लिखना बच्चों। पहले आवर्त में दो तत्व हैं जिसे अति लघु आवर्त कहते हैं, दूसरे और तीसरे में आठ आठ तत्व हैं जिन्हें लघु आवर्त कहते हैं, चौथे और पांचवें में अठारह अठारह तत्व हैं जिन्हें दीर्घ आवर्त कहते हैं, छठवें आवर्त में बत्तीस तत्व हैं बच्चों जैसा कि मैंने बताया, लेकिन अठारह तत्व दिखाई देते हैं, चौदह तत्व जो है कहां चले गए, वो अलग से व्यवस्थित किए गए। ठीक है, लैंथेनाइड जो समूह है ना, एफ ब्लॉक का तत्व, वो अलग से व्यवस्थित किया गया। सातवें आवर्त को बच्चों अपूर्ण दीर्घ आवर्त कहते हैं, जिसमें टोटल कितने 28 तत्व हैं। तो ये हो गया आपका आवर्त। इसके बाद बात करते हैं बच्चों हम वर्ग की। तो वर्ग में हमने क्या समझाया था कि मैण्डलीफ की आवर्त सारणी में 8 वर्ग हैं बच्चों, ठीक है। 8 वर्ग में क्या है कि 1 से 7 तक, तो पहले सातवें में, पहले से सातवें तक 2 उपवर्ग थे बच्चों ए और बी, और आठवें वर्ग को 3 उपवर्गों में बांटा गया। शून्य समूह को अलग से जोड़ा गया जिसमें निष्क्रिय तत्वों को रखा गया। इस प्रकार शून्य सहित समूहों की संख्या की बात करी जाए बच्चों तो टोटल आपके 9 वर्ग हैं। कितने? 9 वर्ग हैं। तो इस प्रकार से आवर्त और वर्ग की आपने पूरी कहानी समझ ली। अगले लेक्चर में हम आपको प्रोवाइड कराएंगे बच्चों सबसे पहले मैण्डलीफ के आवर्त सारणी के दोष। मैण्डलीफ की आवर्त सारणी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना सफिशिएंट है, ज्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत है नहीं। इसका जो दोष है बच्चों, इसमें थोड़ा सा समय लगेगा दोष में, और इसके बाद इसका उपयोगिता, कितना उपयोगिता था पूरा का पूरा कंप्लीट आपको मिलेगा। और इसका जो है पूरा नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाता है मात्र हंड्रेड रुपीज में। जिन बच्चों को लेना है तो कंटेक्ट कर सकते हैं, आपको कंटेक्ट नंबर दे दूंगा बच्चों nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine. इस नंबर पर आप कंटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं और प्रॉपर रूप से तैयारी कर सकते हैं। जस्ट अगला वीडियो आपके लिए है ना मैण्डलीफ से आवर्त सारणी से संबंधित आएगा। इस चैनल में 11th class का ही प्रॉपर नोट्स और स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है, तो चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।